हेलो दोस्तों, मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं चैनल the TechWiz guy. तो मैं आ गया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। जैसा कि काफ़ी लोग को डाउट्स रहते हैं, काफ़ी लोग पूछते भी हैं मुझसे कि पहले हमको Clutch दबाना चाहिए या Brake दबाना चाहिए। तो मैं आपको ये चीज़ अभी पूरी चीज़ें क्लियर कर दूंगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया, आप हमारी वीडियोस देखते हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करिएगा और हमें आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, हमारे जल्दी पच्चीस हज़ार Subscribers पूरे हो जाएंगे। और साथ ही में अगर आप चाहते हैं मैं किसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ, आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें नीचे comments में ज़रूर बताएं, तो फिर मैं कोशिश करूँगा मैं उन टॉपिक्स पे वीडियो लेकर आऊँ और साथ में मैं आपका नाम भी बताऊँगा अगर मैं वो आपका टॉपिक चूज़ करूँगा तो। तो आप सजेशंस हमें जो भी हैं आप हमें नीचे comments में बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा या नहीं पता तो मैं बता देता हूँ कि Clutch का मेन काम क्या होता है। देखिए, Clutch का काम होता है कि जो हमारा Gear Box होता है उसको व्हील से अलग कर दे। मतलब एक Clutch होता है बीच में और Gear Box और व्हील से वो कनेक्ट करता है। मतलब जैसे कि आपको पता होगा जब आप Clutch दबाते हैं तो आप एक्सेलरेट जितना भी करें जितना भी करें गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी, बस आपको इंजन की आवाज़ आएगी, क्योंकि इंजन और व्हील्स मतलब उस समय अलग हो गए हैं Clutch दबाने से। तो इसका यूज़ मेन तब होता है जब मान लीजिए आपको Brake भी दबाना है, जैसे आपको रुकना है, तो वो डिपेंड करता है कि आपको तेज़ रुकना है या धीरे रुकना है, तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप तेज़ स्पीड पे हैं तो थोड़ा इधर करो कैमरा, अगर आप तेज़ स्पीड पे हैं तो फिर आपको मतलब रोकना है तो फिर आपको Clutch दबाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप Clutch नहीं दबाएंगे, तेज़ स्पीड पे आपने Brake लगाया तो फिर आपकी गाड़ी स्टॉल हो जाएगी, रुकेगी झटके के साथ, झटके के बाद रुक जाएगी। तो इसीलिए आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। तो मेन चार कंडीशंस हैं जो मैं आपको बताऊंगा, तो उसके हिसाब से आपको मतलब Clutch और गियर का, ये Clutch और Brake का कॉम्बिनेशन यूज़ करना है। तो ये चीज़ें काफ़ी सारे लोग को तो पता होती हैं, जैसे जो लोग प्रैक्टिस में हैं, जो लोग चलाते रहते हैं गाड़ी, उनको पता रहती है। जिन जो लोग मतलब नए ड्राइवर्स हैं या जो सीख रहे हैं उनको थोड़ी दिक्कत आती है इसमें। तो अब मैं आपको वो सब चीज़ें एक एक करके बताता हूँ। तो इसमें पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको मतलब सडन ब्रेकिंग करनी है, आपको अचानक से अपनी गाड़ी को रोकना पड़ गया, जैसे मान लीजिए आप किसी भी स्पीड में चला रहे हैं, नॉर्मली चला रहे हैं और आपको गाड़ी को अपनी बंद करना पड़ गया, अचानक से Brake लगाना पड़ गया, सामने कोई आ गया, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको Clutch और Brake को एक साथ दबाना है। एक साथ तो जैसे स्टार्टिंग में लोगों को मतलब हड़बड़ी में लोगों को समझ में नहीं आता है, लेकिन धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करेंगे इस चीज़ की तो आपको आदत हो जाएगी। और सबसे अच्छी चीज़ भी यही है आपके इंजन के लिए भी, आपकी गाड़ी के लिए भी। तो आपको करना है Clutch और Brake को दबाएं, क्योंकि अगर मान लीजिए आप सिर्फ Brake दबाएंगे, Clutch नहीं दबाएंगे, तब भी आपकी गाड़ी अगर कुछ किसी भी स्पीड में चल रही है तो फिर आपकी गाड़ी स्टॉल हो जाएगी। जैसे मान लीजिए आप Brake दबा रहे हैं, गाड़ी की स्पीड कम हो जाएगी, गाड़ी की स्पीड कम हो जाती है और फिर गाड़ी स्टॉल होने लगती है। और उसी तरह जैसे ये होता है कि अगली चीज़ होती है कि आपको मान लीजिए धीरे स्पीड पे हैं और आपको तब Brake लगाना है, तब आपको क्या करना है, अगर आप धीरे स्पीड पे हैं तब आपको Brake लगाना है, तो आपको क्या करना है, पहले Clutch दबाना है फिर Brake, क्योंकि धीरे स्पीड पे हैं तो आपको पता है ऑलरेडी कि आपकी गाड़ी रुकने ही वाली है और आपको गियर चेंज करना ही पड़ेगा, तो आप पहले Clutch दबाएं फिर Brake दबाएं, तो आपका Clutch भी दबा रहेगा, फिर आप Brake दबाएंगे तो आपकी गाड़ी इवेंचुअली रुक जाएगी और फिर आप अपना Brake गियर भी चेंज कर सकते हैं या फिर अपने Gear Box को मतलब इसमें न्यूट्रल में ला सकते हैं।
और साथ ही में आप, मैं आपको तीसरा पॉइंट बताऊंगा। तीसरा पॉइंट होता है, अगर आप काफ़ी तेज़ गाड़ी चला रहे हैं, जैसे हाईवेज़ पे चला रहे हैं या कुछ, और तब आपको ब्रेक लगाना है, तब आपको क्या करना चाहिए, हाईवेज़ पे आपको क्या करना चाहिए, सिर्फ अपने ब्रेक को दबाना चाहिए। क्योंकि हाई स्पीड पे ज़्यादातर हाईवेज़ पे मान लीजिए आपके सामने क्या सामने क्या काफ़ी दूर पे मतलब कुछ आपको दिख रही है, कोई गाड़ी धीरे धीरे स्लो हो रही है, तो आपको भी स्लो करना पड़ेगा। उसके लिए आपको Clutch की यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको सीधे अपना बस गाड़ी की स्पीड थोड़ी कम करनी है, ना आपको गियर चेंज करना है ना कुछ। आपकी गाड़ी फिफ्थ गियर पे चल रही है, चल रही है आराम से, तो आपको क्या करना है, सिर्फ ब्रेक दबाना है हल्का हल्का, जितना आपको नॉर्मल स्पीड में पहुंच जाए। अगर मान लीजिए आपकी स्पीड और कम हो जाती है, आपको लगता है आपकी गाड़ी स्टॉल हो जाएगी, तो आप फिर Clutch दबा के गियर चेंज कर सकते हैं, जैसे फिफ्थ से फोर्थ गियर में आ सकते हैं। तो वो तो सिचुएशन के हिसाब से भी डिपेंड करेगा। स्टार्टिंग में अगर आप लोग सीख रहे हैं तो बस आपको इतना पता होना चाहिए स्टार्टिंग में कि अगर आप नए ड्राइवर हैं तो ऑब्वियसली आपको इतना तेज़ नहीं स्पीड पे चलाना चाहिए, हाईवेज वगैरह अवॉइड करना चाहिए जब तक आपकी प्रैक्टिस अच्छी ना हो जाए। लेकिन अगर आप थोड़े नॉर्मल ड्राइवर्स हैं तो आपको ये याद रखना चाहिए। जैसे कुछ लोग होते हैं बोलते हैं कि नहीं वो उन्होंने ऐसा बोला, ऐसा दबाना चाहिए, पहले Clutch दबाना चाहिए, ब्रेक दबाना चाहिए, इससे गाड़ी अच्छी चलती है, अच्छी रहती है। ये सब कुछ नहीं होता है। आपको मेन देखना है आपके इंजन पे कितना असर पड़ रहा है। अगर आपके इंजन पे ज़्यादा असर पड़ता है, वो ऐसे पड़ता है जैसे कि आप मान सकते हैं आप फर्स्ट गियर में चला रहे हैं और आप फर्स्ट गियर में 20 से ऊपर स्पीड ले जा रहे हैं, तो आपके इंजन में से काफ़ी तेज़ आवाज़ आती है, क्योंकि उस समय आपको गियर अप कर लेना चाहिए। अगर आप गियर अप नहीं करेंगे तब भी आपके इंजन पे काफ़ी स्ट्रेस पड़ेगा। और अगर आप Clutch और ब्रेक का भी सही से यूज़ नहीं करेंगे तब भी आपको इंजन पे काफ़ी असर पड़ेगा, क्योंकि वो डायरेक्ट इंजन पे असर पड़ता है, क्योंकि वो गियर से रहता है। और अगर आप मतलब ब्रेक ही दबाते हैं तो फिर इंजन मान लीजिए स्टॉल भी हो रहा है, तो उसका मतलब क्या है, इंजन स्पीड लेना चाह रहा है लेकिन उस वो आगे बढ़ नहीं पा रहा है। इंजन मतलब मान लीजिए फोर्थ गियर पे है और आपकी स्पीड बहुत कम हो गई, तो इंजन आगे बढ़ना चाह रहा है लेकिन वो बढ़ नहीं पा रहा है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इंजन पे अगर काफ़ी स्ट्रेस वगैरह पड़ा तो फिर वो काफ़ी नुकसान हो सकता है उससे इंजन को। तुरंत तो नहीं होगा नुकसान, ऑब्वियसली बात है, लेकिन अगर आप ऐसे ही चलाते जा रहे हैं तो इंजन पे काफ़ी नुकसान पड़ सकता है। और चौथी चीज़ जो है वो है आपका टेम्पोररी स्लो डाउन। जैसे कि तो टेम्पोररी स्लो डाउन के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ अपना ब्रेक ही आप यूज़ कर सकते हैं। मतलब आपको मतलब जैसे ही वही मैंने बताया हाईवे वाला एग्जांपल, हाईवे पर जा रहे हैं खूब तेज़, आपको सिर्फ थोड़ा सा धीरे करना है तो आप कर सकते हैं। और लेकिन अगर आप हाईवे पे आपको ब्रेक लगाना है, मतलब बिल्कुल रुकना है, तो फिर मतलब हाई स्पीड पे, तो फिर आपको क्या करना चाहिए, आपको पहले ब्रेक दबाना चाहिए और जब आपकी गाड़ी धीरे होने लगे, आपको लगे स्टॉल होने का खतरा हो सकता है, फिर आपको अपना Clutch दबा देना चाहिए। तो पहले ब्रेक फिर Clutch. और अगर इमरजेंसी सिचुएशन हो, वैसे भी आपको पता होना चाहिए इमरजेंसी सिचुएशन में तो आपका बस पैर Accelerator पे नहीं होना चाहिए, ब्रेक पे और Clutch पे। तो आपको ब्रेक दबाना है, Clutch दबाना है, साथ में दबाइए, साथ में दबाइए, कैसे भी दबाइए, लेकिन आपको दोनों दबाना है। आसपास हल्का सा भी रहेगा ये वो चल जाएगा, लेकिन पहले याद रखिए Clutch दबाएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि अगर आपने सिर्फ ब्रेक दबाया, Clutch को थोड़ा देर कर दी, तब भी प्रॉब्लम हो सकती है, गाड़ी मतलब झटका वटका ये सब लग सकता है आपको। और तो ये सब चीज़ें देखिए आपको एक दिन में तो नहीं आएंगी, आपको मतलब सीखने में थोड़ा टाइम लगेगा। और जैसा कि मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा तो फिर आपको भी थोड़ा मतलब पता चल जाएगा ये कैसे दबाना है, कैसे कब क्या करना है, जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये धीरे धीरे प्रैक्टिस से आएगा। नए ड्राइवर से हैं आप तो पहले आपको बेसिक्स पता होना चाहिए। मैनुअल गाड़ी चला रहे हैं आप अगर, वैसे भी ऑटोमेटिक कार्स में तो ये गियर का ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, Clutch Brake का, उसमें तो Clutch ऑब्वियसली होता ही नहीं है, तो उसमें तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। ये सब मैनुअल कार्स के लिए है। मैनुअल कार अगर आप सीख रहे हैं वो एक दिन में किसी को नहीं आती है, पाँच मिनट में दस मिनट में वीडियोज़ तो बहुत हैं कि आप सीख जाएंगे। सीख के जाएंगे आपको सिर्फ कंट्रोल्स पता चल पाएंगे। सीखना तो मतलब वही है प्रैक्टिस करना, जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको गाड़ी चलाने में आसानी होगी। तो अब मैं आपको गाड़ी चला के दिखाता हूँ। तो अब मैं आपको चला के दिखाऊंगा। देखिए गाड़ी अभी स्टार्ट कंडीशन में है, सिर्फ फर्स्ट गियर लगा के। ये देखिए अब मैंने सिर्फ Brake लगाया है क्योंकि मुझे धीरे करना है। अब मैं फिर एक्सेलरेट कर सकता हूँ। ये देखिए सिर्फ Brake लगाया क्योंकि मेरी स्पीड है चालीस के आसपास है, फिर मैंने एक्सेलरेट कर दिया। मुझे हल्का सा धीरे होना है, कोई गड्ढा आ गया तो मैं सिर्फ Brake लगाऊंगा और फिर एक्सेलरेट कर दूंगा, बस। अगर आपको रुकना ही है, जैसे कि मैं आपको रोक के दिखाता हूँ, मैं रोक के दिखाता हूँ, तो फिर आपको क्या करना है, Brake दबाना है और Brake दबाते दबाते आपको पता है गाड़ी स्टॉप हो जाएगी, तो फिर आप Clutch दबा दीजिए, फिर दोनों को दबा के रोक सकते हैं। ये देखिए गाड़ी रुक गई है। अब आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, फिर मैं फर्स्ट गियर लगा के स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए स्टार्ट हो गई है, स्टार्ट हो गई है। धीरे स्पीड पे आपको क्या करना है, पहले Clutch दबा दीजिए फिर Brake दबा दीजिए। देखिए आराम से रुक गई गाड़ी बिना झटके के। और जैसा कि मैं आपको बताता हूँ धीरे स्पीड पे इंजन पे ज़ोर कैसे पड़ता है। देखिए जैसे मान लीजिए गाड़ी अभी तीसरे गियर में है और अब मैं इसको स्पीड बहुत धीरे है, बीस से भी कम, तो देखिए आपको इंजन की आवाज़ आ रही होगी क्योंकि इंजन को थोड़ा ज़ोर पड़ता है गाड़ी को उठाने में, इसीलिए लोअर गियर पे उठाते हैं। ये देखिए यहाँ पे आइकन भी आ जाता है, ये आपके सिंबल भी बन के आ जाता है कि आपको गियर लोअर कर देना चाहिए क्योंकि तीसरे गियर में है और स्पीड बहुत कम है। तो अब मैं गियर को लोअर करूँगा, देखिए, और वो आइकन चला गया वहाँ से। देखिए वहाँ पे अब कोई आइकन नहीं आ रहा है, उसी स्पीड में चल रही है गाड़ी, बस गियर लोअर कर दिया है। तो बस यही कुछ बातें हैं और मुझे उम्मीद है आपको इस video से कुछ ना कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। तो फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। थैंक यू video देखने के लिए।